मिडिल ईस्ट में इजरायल हमास के युद्ध की वजह से हालात पहले ही खराब थे। इसके बाद ईरान के भीषण मिसाइल हमलों से मिडिल ईस्ट जंग के मैदान में बदल गया। इजरायल के दमिश्क में ईरानी दूतावास पर हमले के बाद ईरान ने पलटवार किया और फिर इजरायल ने एक और हमला कर दिया। इजरायल ने ईरान को कमजोर करने के लिए परमाणु संयंत्रों को निशाना बनाकर इस्फहान शहर में न्यूक्लियर प्लांट को निशाना बनाने के लिए मिसाइलें दागी। और अब ये जंग यहीं नहीं रुकी है। दूसरी तरफ ईरान अंदर ही अंदर कुछ ऐसा कर रहा है जिसका अंदाजा खुद इजरायल को भी नहीं है। जी हां, इस खबर ने इजरायली पीएम नेतन्याहू की चिंता को बढ़ा दिया है। दरअसल इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के top commander brigadier general Amir Ali Hajizadeh ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। एक टीवी चैनल को दिए गए अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया, पिछले महीने इजरायल के खिलाफ जवाबी हमलों में ईरान ने अपने पूरे सैन्य बल का केवल एक अंश ही इस्तेमाल किया था। इजरायली शासन के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए जो कुछ भी तैयार किया गया था उसका केवल 20% ही उपयोग करके सुपर पावर देशों और उनके सहयोगियों के खिलाफ खड़ा था। आईआरजीसी के कमांडर ने इजरायल की मदद करने आगे आए सुपर पावर देश अमेरिका के बारे में भी जिक्र किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया, इजरायल ने ईरान के हमलों का मुकाबला करने के लिए अपने सभी सैन्य बल जुटाए और अमेरिका ने भी इजरायल के समर्थन में अपने विमान, क्रूजर और एयरक्राफ्ट कैरियर तैनात किए। उन्होंने कहा कि इजरायल ने अपनी सारी ताकत का इस्तेमाल अभी नहीं किया है। इजरायल और उसके सहयोगियों ने ईरान का मुकाबला करने के लिए अपनी सारी ताकत एक कर दी। अमेरिका, जिसने पहले दावा किया था कि उसका दखल करने का कोई इरादा नहीं था, वो इजरायली शासन की मदद करने आ गया। लेकिन आईआरजीसी के top commander brigadier general Amir Ali का दावा सच है तो इजरायल की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि इजरायली सेना ने जिस तरह इराक के भीतर घुसकर प्रतिरोधी समूह के अंडरग्राउंड सैन्य ठिकानों पर एक बड़ा ड्रोन हमला किया, उससे अब इराक के भी इजरायल पर हमले का खतरा बढ़ गया है। फिलहाल तो इराक का प्रतिरोधी समूह ही इजरायल के सैन्य ठिकानों पर हमला कर रहा है। यह हमला इजरायल के एइलेट बंदरगाह पर आईडीएफ के एक सैन्य ठिकाने पर किया गया था। इजरायल और ईरान के झगड़े की वजह से आज पूरा मिडिल ईस्ट जंग के मुहाने पर खड़ा है।